नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Umesh Sharma Academy के ऊपर। कैसे सभी लोग? सब बढ़िया, मज़े में? कैसा चल रहा है सब? रिंकी, अंकित, दीपू, चंचल, माया, सभी को गुड मॉर्निंग। आज हमारा फिर से एक नया टॉपिक rajasthan gk कब क्यों कैसे, इसका पार्ट थर्ड। दो क्लास हमारी ऑलरेडी इसको लेकर के हो चुकी है, ठीक है। आज ये जैसे ही ख़त्म होता है उसके बाद में कल हमारी और चीज़ें एक्स्ट्रा, यानी मंडे से कल हमारा एक बार हम केंद्रीय मंत्रिमंडल को लेकर के बात करेंगे। समझ रहे इस बात को? केंद्रीय मंत्रिमंडल, उसके बाद में मंडे से हम और चीज़ों को लेकर के इसको अपडेट करके चलेंगे। तो अभी के लिए आज की क्लास शॉर्ट एंड स्वीट होगी, ठीक है, ज़्यादा लंबी नहीं, लेकिन शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से जितनी चीज़ें होगी उसको कवर करके चलेंगे। सभी लोग बढ़िया मज़े में? एक बार बता दीजिए, जो क्लासेज आपकी हो रही है, जितना आपने चीज़ें की हैं उनसे आपको प्रॉफिट फील हो रहा है? जब आप चीज़ें देखते हैं वो चीज़ों को लेकर के आपको कुछ अलग फील हो रहा है कि हमें यहाँ से फ़ायदा आ रहा है? कुछ बच्चे जो एक रेगुलरिटी नहीं रख रहे हैं, छुट्टियाँ मार रहे हैं, तो उनसे भी कहूँगा कि रेगुलर रहे। बढ़िया लग रहा है। कुछ और चीज़ें मैं यहाँ पे आपसे ऐप से ऐप पे ये चीज़ बात कर रहा हूँ, ये चीज़ें यूट्यूब पे नहीं, क्योंकि आप लोग अपना पैसा और अपना समय दोनों दे रहे हो, तो ये चीज़ें जानना ज़रूरी है। जैसे मैंने कुछ क्लासें यूट्यूब के ऊपर भी अपलोड की, उसके बाद मैं मेरा एक जो पैटर्न है, मैंने आपको पहले ही बोला था कि मेरा पैटर्न थोड़ा अलग है। क्या कि मैं आपको साथ साथ में चाहता हूँ कि आप सेवेंटी थर्टी के रेशो में चले, सत्तर परसेंट मैं कर रहा हूँ तो थर्टी परसेंट आप करें। आप इस बात को मानते हो ना? मानते हो नहीं मानते हो कि सेवेंटी थर्टी का रेशियो चलता है? यहाँ आपको कभी ऐसा लगता नहीं कि हम एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, एक घर की तरह वो चीज़, एक एनवायरनमेंट होता है ना, वो बहुत ज़रूरी है। समझ रहे इस बात को? उसमें से एक दो बच्चों का जैसे अपवाद तो हर जगह होते हैं, लेकिन वहाँ से आए कि आप सारा नहीं बताते हो, बाकी टीचर्स तो सारा बता करके चलते हैं। तो क्या आप ये चाहते हो कि सारी डिटेल मैं ही बताऊँ, या फिर आपको जो एच डब्ल्यू देता हूँ मैं वो चीज़ आपको अच्छी लगती है? मेरे लिए जानना ज़रूरी है, मैं कोई भी चीज़ आप पे थोपना नहीं चाहता। बताइए ये चीज़। चंचल, मुझे समझ में आया कि पढ़ना कैसे है, अब तक हम पढ़ते रहते थे, बस वैसे नहीं पढ़ना है। वेरी गुड चंचल, ठीक है, हम भी अलग हैं, आपसे पढ़ रहे हैं। एच डब्ल्यू ज़्यादा अच्छा है, ये सही लग रहा है ना आपको? क्योंकि देखो मेरी वही आदत मैं आपको बोलता हूँ, एक तो मैं थोप दूँ आपके ऊपर कि नहीं आपको ऐसे ही पढ़ना है, मैं तो बेस्ट हूँ, ये हूँ वो नहीं, बेस्ट कोई नहीं होता। एक बेस्ट टीचर वही होता है जो बच्चों के साथ मिल कर के हर दिन कुछ नया सीखता है, और मैं उसी चीज़ में विश्वास करता हूँ, इसीलिए मैंने पहले आपसे ये चीज़ पूछी है। कोई दिन चाहे क्लास आपकी दस मिनट लेट हो जाए, चाहे दस मिनट पहले छूट जाए, लेकिन वो अगर आपकी दस मिनट भी क्लास हो रही तो उसमें भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलना चाहिए। तभी तो आप लोग चाहे मेरी क्लास एक बार पंद्रह मिनट भी लेट हो जाए, लेकिन आप एक घर में जिसे हम ऑफलाइन क्लास लेते थे वैसे वेट करते थे ना कि हमारे सर आएंगे, वो वेट वो एक प्यार जताता है, वो एक प्यार दर्शाता है। तो आपको ये एच डब्ल्यू वाला पैटर्न पसंद है? जो एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपसे पूछता हूँ वो वैसे ही लेकर के चलूँ?
एच डब्ल्यू से हमारे लिए बेस्ट है Sarita, okay. Good morning Manju, ठीक है, ये चीज़ें सही है आपके लिए। अब एक बात सोचिए, हम जैसे करंट पढ़ रहे थे, ध्यान से समझिएगा, ये क्लास में स्टार्ट करूँगा लेकिन इससे पहले ये चीज़ें क्लियर करना ज़रूरी है। एक चीज़ मैं हमेशा बार बार, ये चीज़ों के ऊपर कोई डिस्कस नहीं करता, टीचर क्लास स्टार्ट करते हैं, पढ़ाए और निकल गए, ठीक है, ये बात मानते हो। मैंने करंट स्टार्ट किया, लेकिन करंट के साथ साथ आप देखिएगा मैंने आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और आर्ट एंड कल्चर तक पढ़ाया। गुड मॉर्निंग एवरीवन, बताइए ये चीज़ आपने रियलाइज़ की है ना, वो कहाँ काम आया? वो एच डब्ल्यू में आपने बहुत कुछ देखने को मिला। मैं एक बच्चे की बात करता हूँ, गौरव, ठीक है, और भी बहुत से बच्चे हैं, लेकिन ये बच्चा जब मेरे से जुड़ा था ना, सिर्फ मुझ पर ट्रस्ट करके, इसकी लाइन बिल्कुल अलग थी, कॉम्पिटिटिव लाइन में कुछ नहीं था, लेकिन आज इसने मुझे जो होमवर्क करके भेजा, डेली करता है, लेकिन आज जो भेजा ना, मुझे खुद को रियलाइज हुआ कि आज इसकी जो रिदम बनानी थी ना, वो बनाई। और आज इसकी तरफ से जो एक फील हुआ ना कि सर आज आपकी वजह से मैं इस चीज़ में आ पाया, एक प्राइवेट जॉब में जो बंदा था आज इस लाइन में आया और उसे अच्छा लग रहा है। तो वो रिदम तभी बनेगा जब आप भी मेहनत करोगे। मैं हंड्रेड परसेंट पूरा करके आपको पकड़ा दूंगा ना लाडलो, तो वो चीज़ आप वैसे के वैसे रट के जाओगे, कल पढ़ लेंगे यार सर ने करवा दिया, लेकिन एक टेंशन होती है ना, एक डर रहता है कि मुझे करना है, तो वो चीज़ ज़रूरी है। मानते हो इस बात को गौरव? ये चीज़ फील की है आपने? ठीक है, तो मुझे लगा कि एक बार आप लोगों से इस बारे में बात करनी चाहिए। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता दुनिया क्या सोचती, दुनिया क्या चाहती, देखिए पूरी दुनिया को तो भगवान भी खुश नहीं कर सकते। कोई बात नहीं ज्योति, अभी स्टार्ट होगा, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो ईमानदारी से ये कहूँगा जितने भी बच्चे ने, अब देखिए कल मुझे कुछ बच्चों ने होमवर्क भेजा, कुछ बिजी शेड्यूल की वजह से मैं चेक नहीं कर पाया, लेकिन मैंने ऐसे नहीं लिखा कि आपने सही किया गलत किया। <clears throat> मैंने नहीं चेक किया तो मैंने ये बोला कि टाइम लगेगा, रुक जाइए। तो वो चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। मैं टाइम लूँगा, लेकिन कोई चीज़ होगी तो उस चीज़ को हम लेकर के चलेंगे। तो अपना पैटर्न जो अलग है उसको चलने दे, कोई दिक्कत नहीं है। सर जी मैं कल घर से बाहर थी, फिर भी मुझे होमवर्क की टेंशन हो रही थी। बिल्कुल वो चीज़ ज़रूरी है। जिस स्कूल का बच्चा होता है ना उसको टेंशन होती है कि मुझे ऐसे डब्ल्यू करना है, मैं पढ़ा दूंगा आपको। ये कुछ बच्चे हैं जैसे अभी दो तीन के नाम जो बेस्ट करोगे बेस्ट होगा। दीपू सबसे पहले बेस्ट थी, चंचल है और माया है, ठीक है। इन इन्होंने क्या कर रखा है, रमेती है, इन्होंने जो मैं पढ़ाता हूँ उसको पूरा का पूरा नोट डाउन करके अलग से करता है। आज गौरव ने जो एच डब्ल्यू किया है ना, मैं आपके वहाँ ऐड करूँगा। इन्होंने जो मैंने पूछा था कि जो कल नागर शैली की बात की थी, इन्होंने नागर शैली की पूरी डिटेल मुझे बताई जो किसी ने नहीं बताई, ठीक है। इसका संबंध कहाँ से, इसको किस उपनाम से जाना जाता है, कैसे क्या है। एक दूसरा क्वेश्चन और था नागर शैली के साथ में, ठीक है, वो चीज़ें उन्होंने और ऐड की। तो आप जितना बेस्ट करोगे ना, आपको कोई मोटिवेट करेगा कि आपने ये चीज़ अच्छी की है, तो वो चीज़ और अच्छी होगी। कोई आपको बताने वाला नहीं, देखने वाला नहीं कि ये पढ़ लो और ये चीज़ आपको ऐसे पढ़ाई जाती है, तो घास काटते जाओ चाहे आप।
हाँ टीना, मैंने यही बोला है कि कुछ बच्चों ने भेजा है, मैंने चेक नहीं किया, तो मैंने आपको पहले ही इस चीज़ बोल दी। तो जिनकी बड़ाई पेंडिंग रही है ना कि हाँ टीना ने अच्छा किया होगा, सरिता ने अच्छा किया होगा, तो उनकी बड़ाई कल हो जाएगी। <laughs> ठीक है, और बुराई भी जिनकी पेंडिंग है वो भी हो जाएगी। रिंकी क्लास में रेगुलर नहीं है आप दो तीन दिन से, रेगुलरिटी रखिएगा। हाँ रिंकी भी अच्छा होमवर्क करती है, ठीक है। सर मैं इसलिए नहीं आ रही थी, आप बड़ाई तो करते नहीं हो, ये रीजन था ना रिंकी। तो चलिए करें स्टार्ट। और आप इस चीज़ को खुद से एक बार अपने साथी से, अपने पड़ोसी से, कहीं से भी आप रिलेटिव से एक बार चीज़ें कंपेयर करके देखना, आपको चीज़ें फील हो जाएगी। तो चलिए आज की क्लास ज़्यादा लंबी नहीं होगी, शॉर्ट एंड स्वीट लेंगे। कल की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कल हम मंत्रिमंडल को लेकर के बात करेंगे और आज का मंत्रिमंडल तैयार किया है गौरव ने। तो आप जितनी चीज़ें बेस्ट करोगे ना उतना अच्छा होता है। अब कल मैंने बोला लेकिन इसने पूरा मंत्रिमंडल तैयार कर दिया, तो कल वो भी दिखाऊंगा मैं आपको। ऐसे एक दूसरे के प्रति मोटिवेशन आता है, जलन भी होती है, और उसने कैसे किया मैं क्यों नहीं। रिंकी हम आपकी बड़ाई कर रहे थे, ठीक है। चलिए करते हैं स्टार्ट। आज जो चीज़ें बाकी रही थी उसके बाद में एक आरएस वालों के लिए एक और चीज़ अच्छा फीडबैक मिल रहा है जो क्लासेज यूट्यूब पे जा रही है कि सर आरएस को लेकर के आप जो चीज़ें पढ़ा रहे हो ना, एक टारगेटेड जो चीज़ें हैं उनमें भी अच्छा लग रहा है बच्चों को कि एक बड़ी बड़ी कोचिंग के अंदर भी कौन से एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन आएगा वो चीज़ें नहीं बताई जा रही, लेकिन वो चीज़ें कवर हो रही है। तो डेफिनेटली इसके लिए मैंने सोचा है कि अब सूचकांक की अलग क्लास और वो चीज़ें मैं अलग करके चलूँगा। तो हम करंट अफेयर्स, अभी तो मैंने पहले दिन बोला था ना कि चलो कुछ नया पढ़ते हैं, तो आज की क्लास को यहाँ पे फिनिश करेंगे। इसके बाद में आपकी अभी तक की जो फाइल है आपका rajasthan gk वाली वो कंप्लीट हो जाएगी। उसमें कुछ इंडिया वाला पोर्शन था वो मैंने यहाँ नहीं करवाया, वो इंडिया वाले पोर्शन में मैं करवाऊँगा, ठीक है। उसके बाद अब rajasthan की एक नई फाइल आपके लिए आने वाली है, इंडिया की भी नई फाइल आने वाली है, समझ रहे हो। हर चीज़ बता के चल रहा हूँ जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो, आराम से टेंशन फ्री रहिए। कल हमारा हम केंद्रीय मंत्रिमंडल को कवर करके चलेंगे। सर आपका ही मोटिवेशन मिल रहा है कुछ अलग करने का। बिल्कुल चंचल, दोनों का मैंने क्या कहा था, जब दोनों पहलू एक सिक्के के अगर मिल करके चलेंगे तब मैं तो आपको ही कर रहा हूँ, आप सिर्फ ट्वेंटी परसेंट दे दीजिए, थर्टी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट दे दीजिए और वन थर्ड पार्ट मेरा, वन फोर्थ आप दे दीजिए, मज़ा आ जाएगा। चले क्लियर? चलिए हम्म और बाकी बच्चे जो छुप करके बैठे हैं, ज्योति वर्मा और कौन कौन है, कुछ के नाम लेने होंगे, कौन कौन है देखना पड़ेगा। कंचन, नैना, हाँ मुझे पता था नैना छुप के ही रहती है, नाम तो नैना है, कुछ नाम चेंज करना पड़ेगा। मंजू चाहर, ज्योति वर्मा, रमेती, नैना नाम गलत रख दिया शायद, नैना तो सबके आगे रहते हैं, नैना ही बंद हो गए तो फिर कैसे काम चलेगा। मंजू चाहर, मैं जैसे चाहूँगी वैसे चलूँगी, है ना मंजू, इसीलिए चाहर लगाया है। हाँ भाई ये नैना, ठीक है, करें स्टार्ट। हमें तो सब दिखता है। चलिए स्टार्ट करते हैं, कब क्यों कैसे। इसको भूल जाओ भाई। तो शुरू करें अंताक्षरी। कल तक चीज़ें क्लियर थी। चलिए, कल होमवर्क में क्या क्या मेन क्वेश्चन क्या था आपका होमवर्क के अंदर? एक तो मैंने पूछा किसके लिए था, नागर शैली को लेकर के आपको होमवर्क दिया था, याद आ रहा है कुछ आपको? ठीक है। दूसरा क्या था, अभी बीच बीच में मैं बात करते चलूँगा, क्लियर, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे पहला क्वेश्चन, 8 जून 2023 को केंद्र सरकार द्वारा जारी की गई पांचवें, कल भी बात की थी, पांचवें फूड इंडेक्स 2023 में प्रदेश का कौन सा स्थान रहा? ठीक है, इसके लिए आठवां स्थान रहा। अब हमारा सवाल बनता है कि सर केंद्र सरकार द्वारा तो जारी की गई पांचवें फूड सेफ्टी इंडेक्स, ये फूड सेफ्टी इंडेक्स है ना, ये किस विभाग द्वारा जारी किया जाता है? Thank you Manju. Karpoori Thakur ji के बारे में, हाँ बिल्कुल, इन दोनों के बारे में बात की था। सर का एक एक स्टूडेंट पे फोकस रहता है, हाँ बिल्कुल। एक बात और बताता हूँ, अब रमेती बोलिए। रमेती है ना होमवर्क करने में बहुत कतराती थी, आप नहीं बताओगे तो मुझे पता नहीं चलेगा क्या, लेकिन ये दो तीन दिन डायलॉग चले थे ना, एक एक को इनडायरेक्टली टारगेट रहता है मेरा। रमेती को ये फील हो गया कि सर कहीं ना कहीं मेरे को भी टारगेट कर रहे हैं, या जो भी बच्चे हैं ना वो छिपने की कोशिश करते हैं ना, तो आप ध्यान रखना, मुझे एक एक का पता होता है। जिनको डर लगता है ना कौन करेगा, उमेश सर ही तो है, देख लेंगे, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। चंचल ने दो दिन कोशिश की थी, चंचल को भी पता चल गया सर इनडायरेक्टली टारगेट तो कर रहे हैं, तो बेटा काम कर ले, इससे अच्छा यही फ़ायदा है, ठीक है। तो एक एक का मैं नाम <laughs> नहीं लूँ तो अच्छा है, ये मत सोचना मुझे पता नहीं चलता, सबका पता रहता है। हाँ दीपू पहले नहीं करती और आजकल सबसे पहले करती है। ये खाना ही बाद में खाती होगी, क्लास खत्म होते पहले इसमें लगती है। और इसका ये सोच बहुत अच्छी है कि सबसे पहले मुझे करना, और जैसे इसको मैसेज आता ना दीपू आज फिर आपने फर्स्ट टाइम भेजा, इसके अंदर एक नया जोश हो जाता है और डेली सोचती कि हर बार फर्स्ट मैं करूँ। वो चीज़ें होनी ज़रूरी है आपके अंदर। पढ़ा कोई भी देखा, ये चीज़ें हर जगह मिल जाएगी, लेकिन आपको उससे प्यार करवाना वो बहुत ज़रूरी है। किताबों से प्यार करना सीखो, यहाँ तो सोना बाबू से करेंगे, हेलो बाबू थाना थाया, अभी भी मैसेज करेंगे, मेरे बाबू ने थाना थाया, हाँ तू तो क्लास ही देख उमेश सर की, तेरे को मेरे से कोई मतलब नहीं है। फिर सर सर तो उमेश सर कहाँ जाएंगे, बाद में देख लेंगे, पहले बातें कर लो, कुछ ही नहीं है। ये सोना बाबू सब छोड़ भाग जाएंगे, उमेश सर वाली ये चीज़ें याद आएंगी क्लास में बैठे बैठे, नहीं तो बाबू याद आएगा कि जी दिन भी करम फूटा से पालो नहीं पड़तो ना तो आज मैं पास हो जाती और मैं पास हो जाता हूँ। तो ये चीज़ें ध्यान रखा करो, समझ गए? हाँ सब मुँह माया है, कोई नहीं है, कुछ नहीं है, सब व्यर्थ की बातें हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए। आठ जून 2023 को केंद्र सरकार द्वारा जारी की गई पांचवें फूड सेफ्टी इंडेक्स 2023 में प्रवेश का कौन सा स्थान, प्रदेश का कौन सा स्थान रहा? आठवां स्थान रहा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। इसको कौन सा विभाग जारी करता है? क्या एक होता है, आपने सुना होगा भारतीय खाद्य विभाग, क्या ये जारी करता है? केंद्र सरकार की कौन सी संस्था इनको जारी करती? या चीज़ें नोट डाउन करके रखा करो कि ये चीज़ें हमें पढ़ करके चलनी है, ठीक है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट कल भी हमने पढ़ा था इनके बारे में। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार न्याय व्यवस्था में प्रदेश का देश भर में कौन सा स्थान है? न्याय व्यवस्था के अंदर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो न्याय व्यवस्था के अंदर पंद्रहवां स्थान है। सर न्याय व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? जैसे जुडिशियली जो प्रणाली होती है ना, उसके अंदर rajasthan का कौन सा स्थान है, मतलब यहाँ जो केस कितने पेंडिंग है, किस हिसाब से निस्तारण किया जाता है, उसमें प्रदेश का कौन सा स्थान है, तो उसमें प्रदेश का पंद्रहवां स्थान है। अच्छा ये बताइए, हमारे न्याय प्रणाली की अगर मैं बात करूँ तो सी जी आई कौन है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? जवाब दीजिए, सी जे आई कौन है? आपसे डायरेक्टली पूछा जाता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? दिल लगाना तो किताबों से लगाओ, वेरी गुड। बेवफाई भी हो तो कुछ बना के छोड़ेगी, सही बात है। बताइए सीजीआई का नाम बताइए, हमारे वर्तमान सीजीआई कौन है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, पूरा नाम बताइए। चंद्रचूड़ जी, चंचल जी, पूरा नाम बताइए। ऐसा लग रहा खुद का ही नाम लिख रही हो, थोड़े देर तो मैंने पढ़ा तो मुझे ऐसे लग रहा था चंचल जी लिख रही है। अच्छा वाह, लास्ट में डी लगा दिया। हाँ भाई, डी वाई चंद्रचूड़, धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। ये जो कर रहे हो ना गौरव आप, ये आपके बैंक के लिए बहुत यूजफुल होगा, क्योंकि ये करंट ही आपको अलग लेकर के जाएगा। जो लोगों के करंट लगेगा ना, तब आपके हाथों में सेफ्टी होगी ना, तो मज़ा आएगा। चंद्रचूड़ साहब है तो चलिए हमारे rajasthan के भी मुख्य न्यायाधीश का नाम बता दीजिए और कौन से नंबर के हैं, ये भी मैंने बताया था। rajasthan हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का नाम बताइए।
बताइए क्या नाम है? Rajasthan हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का नाम बताइए और कौन से नंबर के हैं, ये भी मैंने बताया हुआ आपको। चलो चलो जल्दी, इससे पता चलता है कि कितना रिवाइज करते हो, कितना टाइम पास करते हो। पूरा नाम बताइए दीपू। अपने मौसा जी नहीं लगते हैं तो शॉर्टकट बता दो। मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव, महेंद्र मोहन, मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव। अच्छा सही बता रहे हो क्या? बयालीसवें नंबर के मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव बयालीसवें नंबर के। एक और पूछा जाता है इन्होंने किनका स्थान लिया, ये भी बताइए। ये नहीं पढ़ा ना आपने? श्री मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव, इन्होंने किनका स्थान लिया, मतलब इकतालीसवें नंबर के Rajasthan हाईकोर्ट के न्यायाधीश का नाम बताइए। अब इस चीज़ पे हम नहीं जाते ना, हम भीड़ से अलग कैसे जाएंगे? अगर ये क्वेश्चन आ गया, लोगों ने बयालीसवां रट रखा है, अगर इकतालीसवां पूछ लिया तो आएगा? किस किस को पता है? किसी के मन में ईमानदारी से बताइए, जब आप पढ़ रहे थे आपके मन में ये आया? आया था किसी के मन में? पूरा नाम लिखिए। पंकज मित्तल साहब, पूरा नाम लिखिए। किस किस के मन में ये आया था कि मैं इकतालीसवां भी देखूं? जब तक आपके मन में क्रिएटिविटी नहीं आएगी तो आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं। अब एक और चीज़ में हम थोड़ा सा और जाते हैं। कंफर्म है आप पंकज मित्तल है, माया जी, दीपू जी, अपनी गलती एक्सेप्ट क्या करो, बताइए किस किस के मन में आया था? जॉर्ज अंगोस्त्रम सर ऐसा कुछ है, ज्योति जी कुछ अलग बता रहे हैं। एक और चीज़, कल ज्योति ने एक चीज़ के लिए बोला था, उस पर होमवर्क किस किस ने किया भाई? ज्योति बोला था ना आपने, आखिर निशी क्षेत्र थे या कौन से थे, रामसर भूमि अस्सी थे जो कि बयासी हो गए। ज्योति वही क्वेश्चन था ना, उसके बारे में किस किस ने पढ़ा भाई? मैंने बोला था ना कल हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। किस किस ने पढ़ा था और किस किस ने एच डब्ल्यू में ये काम करके भेजा है मुझे? बेटा भूलता नहीं हूँ मैं, याद रखना।
चंचल टोंट ऐसा मारती है ना, अभी देखा है मैंने, क्लास लेट हुई तो बोले आज भी बारिश हो रही है क्या सर? <laughs> अच्छा देखा था, फिर देख करके ऐसे बोला तू यहीं रह, मैंने तेरे को देख लिया है ना, ठीक ना? देखा था या फिर एच डब्ल्यू में किया भी था? चलो बेटा चेक करता हूँ किस किस ने किया था। देख कर कैसे बोल दिया, उमेश सर ने बोला था तेरे को देखना है। एक न्यू शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल, ये न्यू है रमेश पोखरियाल, ये आप प्रथम है, कॉपी में नहीं लिखा, क्यों नहीं किया? कि शिक्षा मंत्री अभी तक आप लोगों का क्लियर नहीं हुआ भाई। गौरव, वर्तमान केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन है? तो माया तो ये बता रही है न्यू शिक्षा मंत्री बता रही है रमेश पोखरियाल। आप पूरा क्यों नहीं लिखते हो? वाटर मिनिस्ट्री नहीं पता चला मुझे, तो कल मैं करवा दूंगा, सब पता चल जाएगा। प्रथम बताया था रमेश पोखरियाल, हाँ तो न्यू लिखा है आपने, क्या मोदी सरकार में पहले थे। चलिए चीज़ें आ तो रही है, अंदर डूब तो रहे हो है ना। इकतालीसवें चीफ जस्टिस ओ मुख्य न्यायाधीश का, rajasthan के मुख्य न्यायाधीश कौन है, इनके बारे में पढ़ना आपको, ठीक है। और इसी के साथ में इनका स्थान किस न्यायालय से रहा हुआ है इस इनसे पहले, ठीक है। वर्तमान धर्मेंद्र प्रधान है, वेरी गुड, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार न्याय व्यवस्था में प्रदेश का देश भर में कौन सा स्थान है? पंद्रहवां। केंद्र सरकार और institute for competi competitiveness and social programme imperative द्वारा जनवरी 2023 में जारी की गई राज्यों की सामाजिक प्रगति सूचकांक में प्रदेश को किस क्रमांक पर रखा गया? तीसवें क्रमांक पर। आप ध्यान दीजिएगा, एक चीज़ आपको समझ में देखने को मिलेगी, यही तीन क्वेश्चन मैंने कल करवाए थे, इन तीन क्वेश्चनों के साथ हमने कुछ और अलग क्वेश्चन किए थे और आज हम कर रहे हैं, ठीक है, आज हम ये तीन क्वेश्चन कर रहे हैं, आज हम और अलग लेवल पे बात कर रहे हैं। बात समझ रहे हैं इस बात को आप? फर्क समझ रहे हो? ये फर्क होता है, आप हर दिन कुछ नया सीखने को मिलता है अगर हम इंटरेस्ट लेकर के चले तो, ठीक है। तो यहाँ पे केंद्रीय सरकार और institute of competitiveness and social programme imperative द्वारा जनवरी 2023 में जारी की गई राज्यों की सामाजिक प्रगति सूचकांक, राज्यों की सामाजिक प्रगति सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। तो केंद्र सरकार और ये institute for competitiveness and social programme द्वारा ये जारी किया जाता है। ये क्वेश्चन घुमा फिरा करके इस तरीके से भी आपका बनता है, ठीक है। तो कौन सा स्थान है राज्य का? तीसवां स्थान है, उस पर ध्यान दीजिएगा।
केंद्र सरकार की टीबी इंडेक्स रिपोर्ट 2022 में rajasthan का देश भर में कौन सा स्थान था? 2022 के अंदर जो टीबी रिपोर्ट इंडेक्स, अब सोचिए कि 22 का भी क्वेश्चन सर आपने लिया है, हम तो 24 का पढ़ने थे, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, अब हमारे सवाल बनता है कि सर ये इंडेक्स 22 में आया था तो कितने साल के ऊपर जारी होता है, ये सवाल आपके मन में क्वेश्चन आना चाहिए। यही चीज़ें हैं जो आपको दुनिया से डिफरेंट करेगी, ठीक है। टीबी इंडेक्स रिपोर्ट, अब आप जाके सर्च कैसे करोगे कि टीबी इंडेक्स रिपोर्ट कितने साल के ऊपर जारी की जाती है, क्योंकि हम 2022 की पढ़ रहे हैं, इसका मतलब है कि कुछ ड्यूरेशन तो होती होगी, जिससे जनसंख्या 10 साल के अंतराल पे होती है। तो टीबी इंडेक्स रिपोर्ट क्या हर साल जारी की जाती है या 2 साल से जारी की जाती है? अब जवाब आया, ध्यान से समझिए सरिता केदार का, क्या सरिता आपने पढ़ा था ये? तो मतलब ये 2022 में जारी की गई, तो अब दूसरी को अब कब आएगी? 2024 में। अब इससे हमें एडिशनल भी सीखने को मिला। सरिता श्योर है आप? ठीक है। अब सवाल आता है सर हम 24 में हैं, आप 2 साल पुराने क्यों पढ़ रहे हो? भाई जो चीज़ रिपोर्ट 2022 में आई थी वही पढ़ रहे हो ना, वो चीज़ बाकी लोग नहीं पढ़ करके चलेंगे। हम तो 6 मंथ का करंट अफेयर पढ़ के आए हैं। आई बात समझ में आ रही है क्या भाई जी? ठीक है, आई बात समझ में? तो 2022 में rajasthan का देश भर में कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है। पहला किसका है? दीपू बता रही है पहला हिमाचल प्रदेश का है। तो इस बारे में आप पढ़ोगे तो आपको चीज़ें पता चलेगी। बने बनाए खाने की बात मत करो, बस आटा लगा के रोटी बना दिए, उसमें अगर किसी को चुपड़ी हुई खानी है ना, ठीक है, चुपड़ी हुई खानी है तो घी आपको लगाना होगा। बस आपका काम इतना सा, आप थोड़ी सी मेहनत करके उस पर बटर लगा लीजिए, मज़ा आएगा खाने का। अब ऐसे लुखी खानी है तो आप खा लो, खुद भी लुखे बन जाओगे, ठीक है। तो डिपेंड करता है, आपको चुपड़ी भी खानी है थोड़ा सा बटर लगा लीजिए, मज़ा आएगा। सेंटर टीबी डिवीजन जारी करता है, वेरी गुड दीपू, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये रिपोर्ट कब जारी की गई थी? 2022 में। ये कितने अंतराल पे जारी की जाती है? तो ये 2 वर्ष के अंतराल पर जारी की जाती है, ठीक है। 2 अक्टूबर 2022 को केंद्र सरकार द्वारा 2 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है बताइए? 2 अक्टूबर को क्या स्पेशल होता है? जवाब दीजिए फास्ट। 2 अक्टूबर ऐसा क्या स्पेशल दिन है? अच्छा सही में एक और महान व्यक्तित्व की जयंती है। गांधी जी को तो याद है, एक और महान व्यक्तित्व है जिनको आप अक्सर इग्नोर करते हो, भूल जाते हो। हाँ, महात्मा गांधी जी की जयंती मानता हूँ, एक और महान व्यक्तित्व थे, हैं, हीरालाल शास्त्री नहीं थे। यहाँ तो सारे दिन हीरालाल शास्त्री दिखने लग गए जब से हमने rajasthan gk पढ़ने लगे।
लाल बहादुर शास्त्री, एलबीएस, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री जी कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री जी क्या कोई एक अच्छे पद पर आसीन रहे हैं भारत में? बता दीजिए थोड़ा सा, पता नहीं है। लाल बहादुर शास्त्री कोई मंत्री पद पे रहे हैं क्या? कोई प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, बताइए अगर आपको थोड़ा सा याद हो तो। शास्त्री साहब हैं पीएम? कंफर्म? कौन से नंबर के पीएम बने थे? अब चीज़ें क्लियर हो रही है। कौन कौन है भाई दूसरे नंबर वाले हैं? कोई और भी है तीसरे चौथे नंबर वाले हैं? हैं फर्स्ट पीएम, मतलब टीना जी ये कहना चाह रही है first PM. First PM Lal Bahadur Shastri ji थोड़ी थे टीना जी, फर्स्ट थे? अच्छा, लाल बहादुर शास्त्री फर्स्ट पीएम थे। फिर जवाहरलाल नेहरू जी कौन से थे? वाह भाई वाह, बच्चों यार है। हाँ डेथ तो होगी जी देवी, पहले यहाँ तो बता दो कौन सा नंबर का पीएम आ, ये तो पहला बता रहे हैं, हद ही हो गई, इतना नॉलेज भरा पड़ा है। हाँ सारे रत्न दे देंगे, पहले ये बताओ कौन से नंबर के पीएम थे? ये अधिकतर लोग पहला कौन कौन बता रहे हैं? रिंकी। हाँ नाम देखने दो मुझे इनका, कौन कौन है इतने होनहार लोग। और कौन थे? टीना। हाँ और कौन थे? आज सुन लो एक बात, भारत के प्रधानमंत्री प्रथम से लेकर के नरेंद्र मोदी तक की लिस्ट मुझे चाहिए, ध्यान रखना, ठीक है। भारत के प्रधानमंत्री, प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, ठीक है। और एक और चीज़, ये चीज़ें मैं आपको फिर करवाऊंगा, लेकिन इससे पहले आप पढ़े हुए होने चाहिए। प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, ये चीज़ें पढ़ करके चलोगे आप, ठीक है। और उनके टाइम पे राष्ट्रपति कौन थे, ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। होमवर्क करो, दबा करके पढ़ाई करनी है, ठीक है। ऐसे नहीं कि आज कर लिए। करोगे होमवर्क? आपको क्या पढ़ के चलना है? भारत के प्रधानमंत्री प्रथम से लेकर के नरेंद्र मोदी तक, और इसके साथ राष्ट्रपति और कवर हो जाएगा, फिर इसकी अलग से क्लास लूँगा मैं आपके लिए, ठीक है। उनके टाइम में कौन कौन राष्ट्रपति थे, कार्यकाल कब से कब तक का रहा, ये रिपोर्ट चाहिए मुझे। और जहाँ तक कोशिश हो सके आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वाइट पेज पे काम करें।
थोड़ा सा खुद को कष्ट दें, पक्का करूंगी। अब रमिति करेगी तो फिर सब करेंगे। हाँ, विथ टाइम पीरियड। अब बताओ जोर तो नहीं आ रहा, अच्छा लग रहा है ना? क्योंकि मैं आपको वो बता के चल रहा हूँ कि आपको पढ़ना क्या है लाडलो। पढ़ते तो सभी है। अभी आपको जोर आ सकता है, मैं बुरा लग सकता हूँ आपको कि सर पता नहीं क्या बता रहे हैं। अच्छी बात है, ठीक है। With time period, time stamp होना चाहिए। किस टाइम पे जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है, उस टाइम पे राष्ट्रपति कौन थे प्रथम, उसी टाइम पे हमें बात करनी है। कुछ अगर स्पेशल हुआ हो उनके कार्यकाल में तो वो भी पढ़ करके लिखेंगे। अब जितना कर सकते हैं ना उतना बेहतर करने की कोशिश कीजिए। हाँ, ऑप्शन रखना भी मत कोई। अभी मैं मैं बुरा लगूंगा, गुस्सा आएगा मेरे ऊपर, लेकिन एक टाइम पे याद आऊँगा कि हम हर चीज़ों को अलग लेकर के चल रहे हैं। अब आपको पता है ये क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है, प्रथम राष्ट्रपति प्रथम प्रधानमंत्री कौन से, लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में अच्छे लेवल के एग्जाम के अंदर ये चीज़ें देखने को मिलती है, हम जिन चीज़ों को इग्नोर करते हैं, ठीक है। दो अक्टूबर 2022 को केंद्र सरकार द्वारा दो अक्टूबर को महात्मा गांधी जी और एल बी एस लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती मनाई जाती है, ठीक है। वो गाना सुना है मोहनदास करमचंद गांधी परम पुजारी अहिंसा के, सुनिएगा। नहीं सर मैं आपको भेजूंगा सर, जोड़ा थोड़ा लेट ज़रूर भेजूंगा, रात बजे दो बजे, कोई बात नहीं, एक दो बजे तक मैं जगता रहता हूँ, आराम से भेज देना, ठीक है। कौन सा स्थान रहा है तो जारी की स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 की रैंकिंग में प्रदेश का कौन सा स्थान रहा है? प्रदेश का आठवां स्थान रहा है, ठीक है। कल हमने राष्ट्रीय स्तर की बात की थी, उसमें इंदौर दो तीन साल से कंटिन्यू नंबर वन पे चल रहा है, ठीक है। rajasthan की बात करूँ तो rajasthan देश के अंदर आठवें स्थान के ऊपर है। क्लियर है? चले आगे, कोई दिक्कत नहीं है। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू द्वारा 2 अक्टूबर 2022 को प्रदान किए गए स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 ग्रामीण में कौन सा जिला प्रदेश में प्रथम स्थान पर रहा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। एक तो होता है कि यहाँ पे 2 अक्टूबर केंद्र सरकार जारी की स्वच्छता सर्वेक्षण दो हज़ार की रैंकिंग में प्रदेश का कौन सा स्थान रहा? आठवां। अब प्रदेश के अंदर, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र में कौन सा नंबर रहा? उदयपुर पहले नंबर पर रहा। तो शहरी क्षेत्र में कौन सा रहा, ये चीज़ आपको आज पता करनी है। हाँ, सारे लेट भेज देना, रात को मैं जागरण कर लूँगा, ठीक है, सारे भजन गाने आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा लेट। हाँ, सारे लेट कर लेना, देवी देवताओं चलेगा, लेकिन कर लेना, ठीक है। रात को जागरण करूँगा। लेकिन कई लोग तो ऐसे होते हैं जो जागरण में जाते हैं ना, कई लोग बस ऐसे देखते हैं कि थाली के अंदर है ना कहाँ पे कुछ ना कुछ होता है ना, साइड में खाने पीने की चीज़ें पड़ी है। अब खाने की कोई मिश्री और कोई पीने की है ना, उधर साइड में जा कर के फिर आराम से मज़े करके आते हैं। तो यहाँ ऐसा कुछ सुविधा ही नहीं होगी, ठीक है, अपना <laughs> खाने पीने का सामान लेकर के आए।
ठीक है, अब दीपू पता है क्या सोच रही है, आज तो मजे हो गए, मैं पहले ही भेजूंगी। दीपू ऐसे मत सोचना कहीं लेट कर दो, बोले ये तो सब आठ बजे तक भेजेंगे। ठीक है, चलिए आ जाइए। नीति आयोग द्वारा 21 जुलाई 2022 को, अच्छा कल मैंने एक और क्वेश्चन किया था और ये काम करके भेजा था दीपू ने। ठीक है, देखो जैसे जैसे पॉइंट आएगा वैसे पता रहेगा। योजना आयोग की सारी योजनाएं लिख करके भेजी है दीपू ने। सबसे पहले होमवर्क किया और सबसे पहले कौन सी योजना कब चालू हुई थी, योजना आयोग क्या था, नीति आयोग क्या था, ये काम भी किया था। तो अब आप पे डिपेंड करता है आप कितना करते हो कितना नहीं करते हो। और बहुत अच्छे से किया है, वेल डन दीपू। आपने किया था ना या किसी और ने किया था भाई बता देना मुझे, शायद दीपू का याद है। कल योजना आयोग के बारे में सारी डिटेल, कौन सी योजना कब लागू हुई थी, अवकाश पीरियड कब क्या था। अच्छा माया आपने भेजा था क्या? अच्छा बड़ाई मैंने बोला था ना जिनकी पेंडिंग है उनकी और हो जाएगी। ठीक है माया, आपकी बड़ाई पेंडिंग रहेगी, कल हो जाएगी। <laughs> नीति आयोग द्वारा 21 जुलाई 2022 को जारी की गई राज्यों की इंडेक्स में rajasthan प्रदेश का कौन सा स्थान रहा नीति आयोग द्वारा? तो राज्यों की इंडेक्स कौन जारी करता है? पहला सवाल बनता है कि राज्यों की इंडेक्स है वो कौन जारी करता है, तो नीति आयोग द्वारा जारी की जाती है। कब जारी की गई? 21 जुलाई 2022 को। उसके अंदर rajasthan का कौन सा स्थान था? उसके अंदर rajasthan का बारहवां स्थान था। ठीक है, चलें। दिल्ली में ट्रेवल प्लस लीजर की ओर से 18 दिसंबर 2023 को best domestic destination state award 2023 किस राज्य को प्रदान किया गया? ये तो प्राउड वाली बात है, rajasthan को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिल्ली में ट्रेवल प्लस लीजर की ओर से, आप ध्यान से समझ लीजिएगा कि best domestic destination state award कहाँ आयोजित करवाया गया, तो पहला सवाल बनता है। ठीक है, पहला सवाल बनता है न्यू दिल्ली के अंदर। दूसरा सवाल बनता है कि best domestic destination state award Delhi में किस संस्था द्वारा आयोजित करवाया गया, तो ट्रेवल प्लस लीजर, ठीक है, के द्वारा यह अवार्ड आयोजित करवाया गया। इसके अंदर किस राज्य को प्रथम स्थान दिया गया, तो इसमें rajasthan को स्थान दिया गया। अब सर इसका मतलब क्या होता है बेस्ट डोमेस्टिक डेस्टिनेशन, इसका मतलब क्या होता है बताइए भाई। बेस्ट डोमेस्टिक डेस्टिनेशन का मतलब क्या होता है, जवाब दीजिए। किस किस को पता है? नहीं पता? डेस्टिनेशन का मतलब जानते हो?
बताओ भाई, बेस्ट डोमेस्टिक डेस्टिनेशन का हिंदी अर्थ क्या है? आपने नहीं सुना, मेरे गूगल ने सुन लिया। एक ऐसा स्थान जहां रहने के लिए, ठीक है, घरेलू स्थान के हिसाब से रहने के लिए जो सबसे बेस्ट और उत्तम स्थान होता है ना, उसे बोला जाता है domestic destination, best domestic destination. एक आप जहाँ रहते हो, जैसे हमारे rajasthan की पता है क्या खासियत होती है, rajasthan के कोई बाहर का इंसान आता है ना, अगर जैसे गांव में जाइए आप, किसी से पूछ लो, जैसे मान लीजिए मुझे जाना है रिंकी के घर, अब रिंकी के घर मुझे जाना है तो रिंकी का घर कहाँ है, रिंकी का घर मुझे नहीं पता, रिंकी कोई नहीं जानता, रिंकी के पापा का नाम बता दो। कई बार क्या होता है कि गांव के लोग इतने सपोर्टिव होते हैं कि आपको एक बार आपकी गाड़ी भी है ना, वो खुद की गाड़ी है, तो आपको बिठाएंगे और आपको वहाँ तक छोड़ के आ जाएंगे, ठीक है। ऐसा होता ही नहीं होता, गांव में ऐसा होता है। ऐसे नहीं पता रिंकी ने दुकान का नाम बता दिया, ठीक है, कालू जनरल स्टोर, अगर मान लीजिए <laughs> वहाँ पे लिखा हुआ है कालू जनरल स्टोर लिखा हुआ है, तो ऐसे नहीं पता है कि सर आप रिंकी का घर जानते हो कि मैं उसका टीचर हूँ, बोले कौन रिंकी, यहाँ तो दो तीन रिंकियाँ इस गांव के अंदर, अच्छा बा रिंकुड़ी, नाम भी इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है ना, नहीं सर वो कालू जनरल स्टोर, अच्छा वो के, हाँ मैं जानू बैठ, ठीक है। तो उस हिसाब से आपको गंतव्य स्थान तक पहुंचा दिया जाता है। अब गंतव्य स्थान जहां पे आप जिस एरिया में जिस तरीके से रह रहे हैं ना, वो आपके लिए किससे सूटेबल है। अच्छे लोग हैं वहाँ, रहन सहन आसान है, बाहर के लोग अगर आकर के रहते हैं तो वहाँ पे वो ईजीली हो जाते हैं, ठीक है। अब बढ़िया थोड़ा सा क्या सोचेंगे, रिंकू के अगर आसपास में कोई नया घर बनता है क्या होगा, अच्छा हुआ एक कस्टमर और आया होता है। अगर आपका कहीं बिजनेस है तो रिंकू के दुकान के आसपास में कोई भी एक नया घर बनता है ना, बोले पापा अब तो मज़ा ही होगा, बोले क्यों, वो अंकल और आ रहे हैं, उनका घर बनेगा, उनके घर में इतने मेंबर है, पापा अपने इतना सामान और बिकेगा, फायदा होता है नहीं होता है ना रिंकी, ठीक है। तो पहले जैसे इनकी कॉलोनी में नया प्लॉट बिकता है, नई चीज़ होती है, इनके घर में लड्डू बढ़ते हैं, बोले अब तो दुकान में और सेल होगी। और अगर वो कस्टमर गलती से किसी और दुकान पे चले जाए, फिर देखा करो रिंकी, रिंकी के, रिंकिया के पापा सब इतने बड़बड़ाते हैं ना, देखो हमारी दुकान में क्या कमी थी, उनके जा रहा है। वो चीज़ें होती हैं। बेस्ट डोमेस्टिक डेस्टिनेशन का मतलब ऐसा गंतव्य स्थान, ऐसा घरेलू स्थान जहाँ पे इजीली आप बहुत सर्वोत्तम तरीके से रहन सहन कर सकते हो, रह सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, केंद्रीय चिड़ियाघर।
ये कौन कौन जानता है भाई, यहाँ कौन कौन रहा हुआ है बता दीजिएगा ईमानदारी से। कईयों को तो घर वाले जबरदस्ती लाके, बेटा ये घर नहीं है तेरा, अपने घर में रह, लेकिन कुछ लोग नाम बताऊंगा बुरा मान जाएंगे, यहीं जाएंगे, नहीं हमें तो यहीं जाना है, हमें यहीं अच्छा लगता है। तो अपने जानकारों को जानते हैं, ठीक है, रिश्तेदारों को वहाँ पहुँच जाते हैं, तो कौन कौन जाता है बता दीजिएगा। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण ने प्रदेश के किस स्थान पर पहला स्नेक पार्क, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, सर्प उद्यान खोले जाने की मंजूरी प्रदान की है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण ने प्रदेश के किस स्थान पर पहला स्नेक पार्क सर्प उद्यान खोले जाने की मंजूरी प्रदान की गई है? ठीक है, ये प्रदेश का पहला स्थान है कोटा। तो देश का पहला सर्प उद्यान कहाँ पर स्थित है, नोट डाउन कर लीजिए। ये सवाल बनता है आपका कि देश का पहला स्नेक पार्क यानी कि सर्प उद्यान कहाँ पर स्थित है, उसकी स्थापना कब हुई थी। ठीक है, नोट कर लिया आपने। अपने आप आपके माइंड में कॉल ये है क्वेश्चन रिकॉल होने चाहिए। ठीक है, प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में rajasthan टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन शुरू किया गया? बिना बोले इंपॉर्टेंट लगा लेना। प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में rajasthan टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन शुरू किया गया? रणथंभौर टाइगर रिजर्व के द्वारा, ठीक है, टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन शुरू किया गया है। क्लियर है गाइस, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, केंद्रीय कोयला मंत्रालय ने बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रदेश के किस निगम को स्टार, ठीक है, ये स्टार है, स्टार रेटिंग अवार्ड, ये रेटिंग होगी, स्टार रेटिंग अवार्ड प्रदान किया है? तो rajasthan विद्युत उत्पादन निगम। ध्यान से समझ लीजिएगा, केंद्रीय कोयला मंत्रालय ने बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रदेश के किस निगम को, ठीक है, स्टार रेटिंग अवार्ड हो सकता है ये शायद, स्टार रेटिंग अवार्ड प्रदान किया है या स्टार रेटिंग अवार्ड, इसको मैं आपको करेक्ट करवा दूंगा, rajasthan विद्युत उत्पादन निगम के द्वारा। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेईस दिसंबर, ठीक है, एक और चीज़ ध्यान से सुनिएगा, जो बच्चे तैयारी करते हैं आपसे पूछ लिया जाता है rajasthan विद्युत उत्पादन निगम की स्थापना कब हुई थी, ठीक है, स्थापना और इसके प्रमुख rajasthan विद्युत नि, विद्युत निगम है वो कितने भागों में डिवाइड है, मतलब इसके कितने पार्ट है। जैसे कि मान लीजिए अजूर अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, जैसे विद्युत विभाग की वैकेंसी आती है ना, उनमें अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं, ठीक है, जोधपुर विद्युत वितरण निगम निगम, जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, इस तरीके से अलग अलग वितरण निगम लिमिटेड है। तो rajasthan विद्युत उत्पादन के बारे में थोड़ा सा जरूर पढ़िएगा, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है, ठीक है। rajasthan विद्युत उत्पादन निगम की स्थापना कब हुई थी, ठीक है, और इसके अभी वर्तमान में प्रमुख कौन है और इसके अलग अलग कितने पार्ट्स हैं, उन चीज़ों को आपको थोड़ा सा पढ़ करके चलना, ये चीज़ें यूजफुल होगी। जो चीज़ें अभी जैसे जैसे आती जा रही हैं उनको वैसे वैसे कवर करते जाइएगा, आपके लिए चीज़ें ईजी होंगी।
समझ रहे हो? कई बार आपने देखा होगा एग्जाम में आप जो पढ़ते हो वो नहीं देखने को मिलता, पहले का पढ़ा हुआ होता है ना वो देखने को मिल जाता। आज नहीं तो कल ये डेफिनेटली आपके लिए यूजफुल होगा। तेईस दिसंबर 2024 को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में, पहला क्वेश्चन, राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? तेईस दिसंबर को। एक क्वेश्चन इसे रट लीजिएगा, ठीक है। अभी हाल ही में जो मामला चल रहे हैं उसके हिसाब से क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। तो केंद्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? तेईस दिसंबर को। तो अभी हाल ही में जो तेईस दिसंबर 2023 को, चौबीस तो अभी आया ही नहीं है ना, ठीक है। तेईस दिसंबर 2023 को राष्ट्रीय किसान दिवस के अवसर पर प्रदेश के किन दो किसानों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ठीक है, तो अभी चौबीस दिसंबर 2024 तो आया ही नहीं ना। हाँ गलती हो गई, सही कर दिया चंचल जी, वो टाइपिंग एरर है, ठीक है। तेईस दिसंबर 2023 को राष्ट्रीय किसान दिवस का अवसर प्रदेश के किन दो किसानों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ठीक है, तो यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन दिया हुआ है सुरेंद्र, ठीक है, सुरेंद्र, क्या ये अवाना इसी का नाम है या फिर दूसरा नाम किसका है? ठीक है, चौधरी चरण सिंह जी के मैटर पर भारत रत्न दिया है, वेरी गुड, ठीक है। पहला है आपका, दूसरा आपको पता लगाना है। तेईस दिसंबर 2023 को राष्ट्रीय किसान दिवस के अवसर प्रदेश के किन दो किसानों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? एक सुरेंद्र अवाना। अब आपको ये बताना है सुरेंद्र अवाना दो अलग अलग नाम है या फिर दूसरा है, तो वो व्यक्ति कौन है? किस किस को पता है? अगर ये पढ़ करके चले हो तो आप जवाब दीजिए। ये क्वेश्चन पहले पढ़ा आपने, फिर से बोल रहा हूँ। तेईस दिसंबर 2023 को राष्ट्रीय किसान दिवस के अवसर पर प्रदेश के किन दो किसानों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया, यानी rajasthan के? अच्छा, किसान दिवस क्यों मनाया जाता है, बता सकता है कोई? किसान दिवस क्यों मनाया जाता है? तेईस दिसंबर 2023 को rajasthan के, ठीक है, किन दो किसानों को राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया? पढ़ना इतना सा आपको। एक और पूछा मैंने आपसे, किसान दिवस क्यों मनाया जाता है?
किसान जो होता है ना, आज भी हमारी अर्थव्यवस्था होती है ना, वो कृषि पर आधारित है, मानते हो ना इस चीज़ को, ठीक है। किसान जो होता है ना, देश की रीढ़ की हड्डी, किसानों की हिमायती और उनको सशक्त बनाने के लिए कई काम करने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। वेरी गुड गौरव भट्ट, ठीक है। किसान जो होता है वो रीढ़ की हड्डी होता है, तो उनका आभार व्यक्त करने का एक सबसे बेहतर माध्यम होता है और ये चौधरी चरण सिंह जी की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ठीक है। ये चीज़ पता होनी चाहिए आपको, ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन का जवाब प्रॉपर। केंद्रीय साहित्य अकादमी वर्ष 2023 का राजस्थानी भाषा पुरस्कार किस राजस्थानी साहित्यकार को प्रदान किया जाएगा? मतलब अब तो प्रदान किया जा चुका है, गजय सिंह राजपुरोहित। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केंद्रीय साहित्य अकादमी द्वारा राजस्थानी भाषा का पुरस्कार किस राजस्थानी साहित्यकार को प्रदान किया गया? गजय सिंह राजपुरोहित को। तीन दिसंबर 2023 राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। अवसर पर प्रदेश के किस समाज सेवी को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? प्रशांत अग्रवाल, नारायण सेवा संस्थान, उदयपुर, ठीक है। ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है। इक्कीस दिसंबर 2023 को प्रदान किए गए वर्ष 2023 के doctor Komal Kothari Smriti life time achievement award से सम्मानित किया गया डॉक्टर राजेश कुमार व्यास और जय जयेंद्र, ठीक है, सिंह जडेजा। इन चीज़ों को हम इग्नोर करते, बस मोस्ट मोस्ट मोटी मोटी चीज़ें पढ़ करके चलते, लेकिन ये चीज़ें ज़रूरी होती है। क्लियर है गाइज, समझ में आ रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 20 दिसंबर 2023 को भिवानी हरियाणा में आयोजित राष्ट्रीय नेटबॉल चैंपियनशिप पुरुष का कौन सा पदक rajasthan नेटबॉल टीम ने जीता? रजत पदक। अब एक और सवाल बनता है कि 20 दिसंबर ये राष्ट्रीय नेटबॉल चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ करवाया गया? भिवानी हरियाणा के अंदर। दूसरा, ये कब आयोजित हुआ? ये 20 दिसंबर 2023 को ये आयोजित करवाया गया। इसके अंदर rajasthan को कौन सा पदक मिला? इसमें rajasthan को रजत पदक मिला है। बात समझ में आ रही है आपको? Rajasthan विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति जिन्होंने 27 दिसंबर 2023 को पदभार ग्रहण किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आगामी एग्जाम्स के अंदर ये डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। Rajasthan विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति जिन्होंने 27 दिसंबर कब ग्रहण किया ये पदभार, पहले भी हम इसके बारे में पढ़ चुके हैं। कब ग्रहण किया? 27 दिसंबर 2023 को पदभार ग्रहण किया है। उनका नाम क्या है? उनका नाम है अल्पना कटेजा, ध्यान रहेगा। नेक्स्ट, 1 जनवरी 2024 को rajasthan पुलिस का नया डीजीपी किनको बनाया गया है? You are Sahu, जो कि एक आईपीएस ऑफिसर है, जिनके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं। एक और सवाल, 1 जनवरी 2024 को rajasthan का नए मुख्य सचिव किन्हें बनाया गया है? सुधांशु पंत। अब इनके साथ एक और सवाल बनता है कि rajasthan के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे, और ये मैंने आपको पढ़ा रखा है, याद कीजिए।
याद कीजिए, टीकाराम पालीवाल के टाइम कौन मुख्य सचिव थे, मैंने आपको बताया था। भगवान श्री कृष्ण के नाम से कुछ याद दिलाया था आपको, याद कीजिए। बताइए किस किस को याद है rajasthan के प्रथम मुख्य सचिव? प्रथम मुख्य सचिव एक थे या दो थे? उनके कार्यकाल में एक ही सचिव रहे थे या दो रहे थे? अब देखो कंफ्यूज हो गए ना। एस डब्ल्यू शिवशंकर भी बता रहे, राधा कृष्ण कृष्ण राधा कृष्ण भी बता रहे हो, दो थे। मेरा काम है कंफ्यूज करना। पी नारायणन कंफर्म है? चंचल दो ही थे क्या? दो जो हीरालाल शास्त्री जी थे उनके टाइम थे क्या? हीरालाल शास्त्री जी, अगर मैं बोलूं हीरालाल शास्त्री जी जो थे, टीकाराम पालीवाल जी की तो बाद में बात करता हूँ, हीरालाल शास्त्री जी तो प्रथम मुख्यमंत्री तो वही थे, क्या उनके टाइम पे भी थे कोई? तो मैं प्रथम मुख्य सचिव पूछ रहा हूँ, कंफ्यूज हो गए ना यहाँ पे। क्या जो लाल बहादुर सॉरी हीरालाल शास्त्री जी थे प्रथम मुख्यमंत्री तो वही थे ना, थे या नहीं थे? उनके टाइम पे कौन था? माया किन के टाइम की बता रहे हो आप? टीकाराम पालीवाल के टाइम पे बता रहे हो आप या किन के टाइम का? पूरा लिख करके बताइए मुझे। नहीं याद है तुक्का मत मारिए, नहीं याद है तो आप याद कीजिएगा कि कहाँ से क्वेश्चन कब कहाँ पे उल्टा पड़ सकता, हम पढ़ के चल रहे हैं या नहीं पढ़ रहे। हीरालाल शास्त्री के टाइम पे के राधा कृष्णन और वी नारायणन ये दो रहे थे। श्योर है आप माया? हीरालाल शास्त्री जी कितने समय के लिए मुख्यमंत्री रहे थे? यही मैं देख रहा हूँ कि कितने तो इधर उधर करते हो, याद नहीं है ना, ईमानदारी से बता दो। टीकाराम पालीवाल के समय एस डब्ल्यू शिवशंकर, हीरालाल शास्त्री जी के समय के राधाकृष्णन और वी नारायणन। याद आ रहा है? इसीलिए मैंने आपको हिंट भी दिया, दो थे या एक थे। अभी याद आ रहा है क्वेश्चन कहाँ से पूछा जा सकता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको rajasthan में प्रथम व्यक्तित्व से रिलेटेड पूछे जाते हैं, इसके लिए मैं एक अलग क्लास लूँगा आपकी। उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ। चलिए वैसे आपको रिकॉल करवाना था, ठीक है। वर्तमान मुख्य सचिव कौन है? सुधांशु पंत। अच्छा ठीक है, माननीय गहलोत जी के टाइम पे मुख्य सचिव कौन रही थी?
गौरव तो उन्नीस सौ बासठ तक चले गए। गौरव उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ बहुत लंबा टाइम चला गया भाई, और सत्तावन से पहले तो बहुत कुछ हो गया था। देखो आप क्या लिख रहे हो, सात अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से पाँच जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन, ये टाइम स्टैम्प याद होना चाहिए आपको। उषा शर्मा जी वेरी गुड। और प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन रही है? कि कमला बेनीवाल कौन बोल रहा है भाई? अंकित क्या बताने चाह रहे हो कमला बेनीवाल जी का? प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन रही rajasthan की? खुशाल सिंह, वेरी गुड। ठीक है, तो आज की क्लास यहीं तक। ठीक है, कल आपका एक बार केंद्रीय मंत्रिमंडल होगा, उसके बाद में rajasthan में और चीज़ें हम कवर करके चलेंगे। उसके बाद आपका नेशनल करंट भी पढ़ोगे, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर भी पढ़ना है, ये सिर्फ rajasthan ही पढ़ना है? जवाब दीजिएगा। चलिए, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो, ये सारे जो करंट अफेयर की क्लासेज हैं ये आपको अलग से भी और इन कोर्सेज के अंदर भी अवेलेबल है। इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप जाकर के वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक बार वीडियो को सभी लोगों तक शेयर जरूर कर दीजिएगा। एक प्यारी सी स्माइल अपने फेस पे जरूर रखिएगा और हाँ, मुस्कुराते रहिएगा, आप उमेश सर के साथ हैं। और एच डब्ल्यू जरूर कर लीजिएगा। जो यूट्यूब पे इस वीडियो को देख रहे हैं उनको भी बता दूं, आप दिए गए नंबर double seven double three nine four three two four three पर अपना रिव्यू इस क्लास को लेकर के और अपना एच डब्ल्यू यहाँ भेज सकते हैं। अगर आप इंस्टा पर हैं तो आप इंस्टा पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, Umesh underscore here. Clear guys? तो अभी के लिए इजाज़त दीजिए, कल फिर से मिलते हैं। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।